Hello guys, welcome to our channel maths concept academy. मेरा नाम रवि, मैं आपके लिए मैथमेटिकल कंटेंट और साथ ही साथ KVS की अपडेट लेके आता हूँ। तो कल एक एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रांसफ़र का वीडियो मैंने बनाया था, क्योंकि कल KVS ने एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रांसफ़र का ऑर्डर निकाल दिया था। उसमें टीचर्स को एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रांसफ़र के ग्राउंड पे ट्रांसफ़र दे दिया था और मैंने बताया था कि ये 50% क्राइटेरिया को मैच करने के लिए कर रहे हैं। तो कल का ही ये नोटिफिकेशन है, 12 तारीख का ही, कि KVS ने हेडक्वार्टर ने ये क्लियरली कह दिया है कि 2022 में ट्रांसफ़र प्रोसेस नहीं आएगी, 2022 में ट्रांसफ़र प्रोसेस नहीं आएगी। तो अब ट्रांसफ़र प्रोसेस आएगी 2023 में जनवरी फरवरी, जो कि हर साल जैसा चलता था। 2022 में ट्रांसफ़र प्रोसेस नहीं आएगी। बहुत दुख की बात है, लेकिन जो सच है वो यही है कि 2022 में ट्रांसफ़र प्रोसेस नहीं आएगी। और उन्होंने पूरा, और मैंने आपको कहा था ना, जो ऑर्गेनाइजेशन है जो कह रहे थे कि सुझाव मांगो सबसे, ये सब करो, ये सब उनके बेवजह की आ, उसके वजह से हुआ जो वो चाहते ही थे। तो क्योंकि मैं आपको पहले ही बता चुका था कि इस ऑर्गेनाइजेशन में कहीं धूप है कहीं छाया है, तो बहुत लोग चाहते ही नहीं है कि आप लोगों का ट्रांसफ़र हो, क्योंकि वो अपनी जगह बैठे हुए हैं। तो चलो उनको एक पाँच छः महीने का और रिलैक्स मिल गया, लेकिन ट्रांसफ़र प्रोसेस अब 2023 में होगी और वही होगी जो हमने बताया। कब होगी? जनवरी फरवरी में स्टार्ट होगी, जैसे उनका हर साल होता था कोरोना से पहले, ठीक है ना। तो अब इस नोटिफिकेशन के बाद हमें क्या समझना चाहिए? इस नोटिफिकेशन के बाद हमें सबसे पहले तो ये समझना चाहिए कि आपके पास अब दो ही रास्ते हैं। पहला रास्ता कि अब एलडीसी ही आएगा, मतलब लिमिटेड डिपार्टमेंटल प्रमोशन वाला डिपार्टमेंटल प्रमोशन का एग्ज़ाम आएगा, उसके बाद रिक्रूटमेंट आएगा। बहुत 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 स्ट्रॉन्ग उम्मीद हो चुकी है कि डिपार्टमेंटल प्रमोशन ही पहले आएगा, ठीक है ना। अदरवाइज़ अदरवाइज़ आपका रिक्रूटमेंट आएगा। लेकिन अब जो भी हो, अब डिपार्टमेंटल प्रमोशन के बाद रिक्रूटमेंट आए या डिपार्टमेंटल प्रमोशन से पहले रिक्रूटमेंट आए, अब ये ट्रांसफ़र वाली प्रोसेस 2023 के लिए चली गई है। अब ये दो प्रोसेस बची और देखते हैं क्या होता है। और मैंने डे वन में ही कहा था कि KVS एक अनसर्टेन KVS एक अनसर्टेन ऑर्गेनाइजेशन है। That means जो अभी हमने ऑल इंडिया केंद्रीय विद्यालय प्रगतिशील शिक्षक संघ पढ़ी थी KVPSS करके, उसका उन्होंने पता है, उन्होंने तो ये बताया भी नहीं था कि एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रांसफ़र आने वाले हैं, क्योंकि उन्हें भी नहीं पता, क्योंकि KVS हेडक्वार्टर जो डिसीज़न लेगा वो पहले से किसी को नहीं पता होता। अब क्या होगा ये आपको बता दिया, दो ही पॉसिबिलिटी है, एलडीसी के बाद एग्ज़ाम मतलब रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन या रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन पहले। तो देखते हैं क्या होता है।